सरकारी क्षेत्र में भ्रष्टाचार निर्मूलन के लिए किए अथक प्रयास एवं सुराज्य निर्माण के लिए कैसे प्रयास करें, इस विषय में हमें डॉक्टर सत्यमेव जयते लोकमंगल जी संबोधित करेंगे। हम सभी उनका परिचय जानकर लेते हैं। डॉक्टर सत्यमेव जयते लोकमंगल जी अर्थात डॉक्टर श्यामधर तिवारी जी गोरखपुर उत्तर प्रदेश में जीएसटी आयुक्त थे। आप सत्यमेव जयते संगठन के अध्यक्ष हैं। राम राज्य की प्रतिष्ठापना करना यह आपके संगठन का लक्ष्य है। भ्रष्टाचार और अन्याय का प्रतिकार करना यह आपके संगठन का कार्य है। आप भ्रष्टाचार प्रतिकार कार्यशाला निशुल्क लेते हैं। सरकारी क्षेत्र में हो रहे भ्रष्टाचार आपने उजागर किया है। इस कारण आपको अत्यंत संघर्ष का सामना भी करना पड़ा, परंतु आपने हार नहीं मानी। अपने पद से इस्तीफा देकर आप पूर्णकाल राष्ट्र की सेवा कर रहे हैं। मैं डॉक्टर सत्यमेव जयते लोकमंगल जी से विनती करता हूं कि वे हमारा मार्गदर्शन करें।
सत्यमेव जयते। भारत में उत्तर में सत्यमेव जयते, भारत में दक्षिण में सत्यमेव जयते, भारत में पूरब में सत्यमेव जयते, भारत में पश्चिम में सत्यमेव जयते, भारत में सर्वत्र सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते। परमपिता परमात्मा को स्मरण करते हुए इस संस्था के प्रेरक संस्थापक रात पर गुरु जी का स्मरण करते हुए मंच पर बैठे हुए अपने सम्मानित साथियों और समक्ष बैठे हुए संतजन और सभी मेरे प्रिय आत्मन भाइयों, साथियों, बहनों, आप सबके हृदय में बैठे हुए परमेश्वर को प्रणाम करता हूँ। यहाँ हम लोग मुख्यतः हिंदू राष्ट्र विषय पर चर्चा कर रहे हैं। हिंदू राष्ट्र के संबंध में हमारी जो समझ है, हम समझते हैं कि किसी भी निर्माण के लिए कुछ खंडन करना होता है, विध्वंस करना होता है। भारत महान परंपरा का देश, ऋषियों का देश, और मानव का मन जिस ऊंचाई तक पहुंच सकता है उसको हजारों वर्षों पहले नंगी आंखों से, नंगे पैर, धोती पहनकर जंगल में रहकर हमारे पुरखों ने, ऋषियों ने जो ज्ञान की गंगा बहाया, जिन ऊंचाइयों को छुआ, आकाश में जहाँ तक वह गए, आज का विज्ञान उसकी पुष्टि ही करता दिखता है। ऐसे महान देश की परंपरा में ऐसे राष्ट्र को समझना, निर्माण करना, यहाँ जो हमारे साथी विचार कर रहे हैं उनके विषय के प्रति उनके विश्लेषण को पूरा आदर देते हुए, पूरे मन से स्वीकार करते हुए मैं उसमें एक बात जोड़ना चाहूँगा।
भारत जो देश है, इसकी जो विशेषता है और हिंदू राष्ट्र का निर्माण जिसे कहते हैं, इसे अलग-अलग साथी कुछ भिन्न दृष्टि से देख समझ सकते हैं। हम जैसा समझ पाते हैं कि भारत की जो महानता है वह उसके अध्यात्म में है। आज हम लोग जब गुरु जी के पास भी बैठे थे तो उन्होंने साधना की और इस बात को बार-बार कहा। आदरणीय गुरु पिंगले जी ने भी बीच में आकर के इस बात को हम लोगों के ध्यान में आकर्षित करने की चेष्टा किया है। यह जो इस्लाम है, यह जो ईसाइयत है, यह जो नक्सल हैं, जिस दिन हमारे हृदय में सत्य की साधना हो जाएगी, हमारे ऋषियों की, योगियों की, जो महर्षि पतंजलि का बताया हुआ मार्ग है, अष्टांग योग की जो पहली पीढ़ी है, सोपान है यम, और यम का भी पहला तत्व है सत्य। तो जिस भी सरकार में हमारे पूर्ववर्ती आदरणीय धीर जी भी जिस ओर संकेत कर रहे थे, हमारे जो नेता होंगे, हमारे जो अधिकारी होंगे, हमारे जो साधुजन हैं, नागरिक हैं, उनके जीवन में जब इन मूल्यों का जितना स्थान आएगा, यह देश उतना ही निखरेगा, सूर्य की तरह प्रखर होगा, चांद की तरह शीतल होगा। तो हम सभी को अपनी उस पूंजी को पहचानना होगा। हमारे पूर्ववर्ती साथी अत्रि जी ने भी इस ओर ध्यान आकृष्ट किया कि स्वबोध और शत्रुबोध, वास्तव में हमारे ऋषियों ने जो मंत्र दिया है वसुधैव कुटुंबकम, हम यह आवाहन करते हैं कि इस हिंदू राष्ट्र निर्माण को केवल 10-20 वर्षों के लिए न देखें। हमको ऐसी साधना करनी होगी, ऐसा समझ विकसित करना होगा कि पूरा जो धरती है, आज हम जब संकल्प लेते हैं आर्यावर्ते, भरतखंडे आदि आदि, तो जिस मेरुद्वीप की, जम्बूद्वीप की बात करते हैं, आज के भूगोल विज्ञानी भी मानते हैं कि वह स्थान तो अफ्रीका में है। इससे ऐसा लगता है, काबा के लिए भी कहते हैं कि वहाँ का जो शिवलिंग है वह भी कभी शिवजी के ही प्रतीक है। यदि हम देखें तो समझ पाएंगे कि कभी यह पूरी धरती पर हमारी इसी सभ्यता का राज था, विस्तार था, ज्ञान था। जैसे आज के युग में एक भाई एक पिता के चार बेटे हैं, वह कभी किसी नगर में बस जाते हैं, उनकी जीवन पद्धति, खान पान भिन्न हो जाता है। उसी प्रकार से हमारी संस्कृति के साथ ऐसा हुआ है। तो मैं अपने भाइयों साथियों से आह्वान करता हूं कि 10 वर्ष की भी देखें, 100 वर्ष की भी सोचें और 1000 वर्ष को देखने की योजना बनाने का भी साहस करें। तो जो आज इस्लाम है, जो ईसाइयत है, यह सब हमारे अद्वैत वेदांत के अंतर्गत आ जाएंगे। हमें ऐसे महान पुरुषों की, महान शिक्षाओं की और उन्हें अपने गुरुकुलों में लाने की आवश्यकता है। अपने विषय पर मूल रूप से आने के पहले, क्योंकि पृष्ठभूमि वही है, मैं यहाँ कहना चाहूँगा, आदरणीय धीर जी ने जो कहा, विगत 9 वर्षों में हम लोगों ने बहुत सा अवसर खोया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ जी के साथ हमने पाँच वर्ष कार्य किया है राज्य कर विभाग में, वह विभाग वही देखते हैं, और उसके भ्रष्टाचार के संबंध में हमने उनको अनेक पत्र लिख करके दिया है। कुछ अधिकारियों के विरुद्ध जांचें चल रही हैं, कुछ अधिकारियों की जांचें, चूँकि सभी मंत्री इतने प्रतिभाशाली नहीं होते कि नियम कानूनों को समझ सकें, बहुत सीधी सी बात है, उनका मन उबता है। यदि पुस्तक देख लें तो शायद ज्वर आ जाता है, या ऐसा अनुभव किया हमने साक्षात, जिस भी मंत्री मुख्यमंत्री जी के समक्ष भी यदि प्रमाण रख रहे हैं तो उनको रुष्ट हो जाते हैं, देखना नहीं चाहते, क्योंकि उनको सत्यप्रिय नहीं है। योग जिस स्तर की मांग करता है, बात करता है, वह शब्दों से नहीं व्यंजित होता है, उसमें तो जीना पड़ता है। और ऐसे ऐसे भ्रष्टाचार में लड़ते हुए ऐसे भी क्षण आए हैं कि जब दस बारह लोगों ने, बांदा में था मैं, मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश की सीमा, और जब काम है कर सरकार का बचाना, तो जिनका वहाँ स्वार्थ बाधित होता है उन लोगों ने कभी अधिकारी को मारने, डराने, धमकाने, इनसे भी वो दूर नहीं रहते हैं। ऐसे क्षण में जब दस बारह लोग राइफल लेकर के सामने खड़े हों तो क्या किया जाए? सिद्धांत छोड़ दिया जाए, आदर्श छोड़ दिया जाए? हमने उस समय भी आदरणीय स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की वाक्पटुता का सहारा लेना चाहा, और जब उससे एक घंटे होते होते पूरी रात बिताने का प्रयास था, क्योंकि हमारे पास मोबाइल भी नहीं था, तो हमें लगा कि इनकी सभी बाधाओं को हमने अपने धैर्य से और अपने मृदुवाणी से बात करके और इनको उलझाए रखना है और रात को बिताना है। लेकिन एक घंटे तो बहुत होते हैं, ऐसा लगता है जैसे कि वो कई दिन के बराबर हो गया हो। फिर हमने गौतम बुद्ध और अंगुलीमाल का स्मरण किया और हमने सोचा कि यदि हमने सत्य की साधना किया है तो यदि एक अंगुलीमाल गौतम बुद्ध के संसर्ग में आकर बदल सकता है तो आज भी वह घटना होनी चाहिए। और यदि मुझे अपने बाबा जी, पिताजी, माताजी, पत्नी, बच्चों से मिलना होगा तो जीवित रहूँगा, और यदि नहीं रहना होगा तो आज का ये दिन अंतिम होगा। मुझे यह बात ही नहीं आई मन में कि मैं एक गाड़ी को छोड़ दूँ, सरकार के लाख दो लाख पचास हज़ार रुपये चले जाएंगे, फिर कल दूसरे वाहन को पकड़ेंगे और कर को देखेंगे। सत्य को जीने का जो साहस है, मैं समझता हूँ कि ईश्वर की कृपा के बिना संभव नहीं था। वह रात और राम का नाम वही शक्ति थी। ऐसा हमने दो तीन बार जीवन में अनुभव किया है कि चमत्कार होता है, राम का नाम स्मरण करते ही चमत्कार होता है। और जब वो लोग लगभग उतारू थे मेरी हत्या करने, मारने पीटने हर प्रकार से, तो इतनी गाली गलौज और शोरगुल होने लगा कि हमारे भवन के जो स्वामी थे उनकी नींद खुल गई रात बारह बजे, और उठ करके आए, उनको लगा हमारे घर में डकैत आ गए हैं, और उन्होंने किसी एक को पहचान लिया उनमें से, और फिर उन दोनों का विवाद हुआ और चमत्कारिक ढंग से उन लोगों को वापस जाना पड़ा। आगे की बातें नहीं बताऊंगा, समय जाएगा उसमें। ऐसे दो तीन प्रकरण आए हैं।
तो हमें लगता है कि जो व्यक्ति आदर्श के लिए, सिद्धांत के लिए जीता है, वह किसी व्यक्ति की पूजा नहीं करेगा। वह उस व्यक्ति में निहित सिद्धांत, आदर्श उनकी पूजा करेगा जिसकी इस देश को आवश्यकता है और रहेगी। व्यक्ति आते हैं, चले जाते हैं, कई चक्रवर्ती राजा जा चुके हैं। तो हमें यदि अपने राष्ट्र की आराधना करना है तो वर्तमान का सम्मान करना होगा, लेकिन उससे बढ़कर के अपने मूल्यों को, आदर्शों को जीना होगा, पहचानना होगा, उनको स्वर देना होगा। आदरणीय अन्ना हजारे जी के साथ मैं लगा हुआ था, अरविंद केजरीवाल भी थे हमारे सामने, उस समय एसपी विजिलेंस थे, इस समय डीआईजी हैं लखनऊ में, आदरणीय भाई श्री जुगल किशोर तिवारी जी। हम लोग सोचा करते थे, अधिकारी थे कि सत्य की बात कर रहे हैं, भ्रष्टाचार का विरोध कर रहे हैं, हम लोगों को साथ देना चाहिए, और बल्कि आपने हमको चेताया भी कि सरकारी सेवा में हो इतना खुल करके नहीं आना चाहिए। लेकिन मुझे लगा कि हम भ्रष्टाचार का ही तो विरोध कर रहे हैं, इसमें कौन सा गलत असंवैधानिक कार्य कर रहे हैं, हम लोगों ने किया। यदि हम सत्य की पूजा करें, आदर्श को देखें, तो कभी बाधा नहीं आती काम करने में। मैं चाहूँगा कि एक वीडियो आप लोग देखें। सिद्धांत क्या होता है। एक अट्ठानवे वर्ष के युवा व्यक्ति जो क्रांति की धरती मेरठ में रहते हैं, श्री कृष्ण कुमार खन्ना जी उनका नाम है, आप उनको देखें। ये बत्तीस वर्षों से लगभग उन्नीस सौ बानवे से मेरठ के जनपद न्यायालय में भ्रष्टाचार के विरुद्ध धरना दे रहे हैं। इन्होंने इन इकतीस बत्तीस वर्षों में प्रधानमंत्री जी को पत्र लिखे हैं, सर्वोच्च न्यायालय को कई पत्र लिखा है और उच्च न्यायालय को पत्र लिखा है। अठानवे वर्ष की अवस्था में जब अपने शरीर को संभालना कठिन है, प्रत्येक बुधवार को आज भी कोई भी देख सकता है। मैं चाहूँगा इस सभा के माध्यम से कि पूरा देश देखे। इनका ये कहना है कि उन्नीस सौ बयालीस के आंदोलन में जब हम मुंबई में थे तो हम लोगों ने जिस देश का सपना देखा था, आज जब इस देश को देखते हैं तो क्या वैसा है? आंख में आंसू आते हैं। मैंने जब सेवा छोड़ी और उत्तर प्रदेश में भ्रमण करके ऐसे सिद्धांतवादी लोगों को खोज रहा था, मिल रहा था, तो उसी भ्रमण में मेरठ में जाने पर आपके बारे में पता चला और मैं मिलने गया। इन्होंने बड़ी मार्मिक बात कहा, कहा बेटा क्या मैं इस संसार से ऐसे ही चला जाऊंगा? मैंने कहा पिताजी ऐसा नहीं होगा, ईश्वर आपको सतायु करें और हम लोग इसके लिए लड़ेंगे और भारत से भ्रष्टाचार के राक्षस को, रावण को पराजित करेंगे। यह कैसे संभव होगा? उन्होंने कहा बेटा तुम किसी से डरते हो? मैंने कहा पिताजी मैं भगवान से भी नहीं डरता। मुस्कुराने लगे। मैंने कहा अहंकार में नहीं, इसलिए कि भगवान अपने बेटे को डराते नहीं हैं, शक्ति देते हैं, पोषण देते हैं, तो उनसे डरने का प्रश्न नहीं है। हाँ, मैं बिजली से डर सकता हूँ, कुत्ते से डर सकता हूँ, सांप से डर सकता हूँ, चेतन में वो भी सावधानी रख करके उनसे भी डरने की बात नहीं है। तो उन्होंने कहा नहीं, मेरा अर्थ यह है, ये बताओ कि तुम जेल जाने से डरते हो कि नहीं?
मैंने कहा पिताजी मैं जेल जाने से बिल्कुल नहीं डरता हूँ। तो कहे ठीक है, तुम समय लेकर के आओ और तुम्हें जेल चलना है हमारे साथ। अब आप देखें, आज के पंद्रह वर्ष पहले आपको जनपद न्यायाधीश मेरठ ने इनको जेल भेज दिया कि आप मेरे कार्यालय में हस्तक्षेप कर रहे हो। ये लोग रामधुन गाने लगे। जब वहाँ देखे कि घुसखोरी और पेशकार ले रहा है पैसा, तो ये क्या करे, तो कार्यालय के बाहर खड़े होकर के ऐसा किए। उन्होंने तुरंत ही नोटिस दिया, उनको अधिकार है, जेल भेज दिया गया। अट्ठावन दिन ये जेल में रहे। वहाँ इनके जो अधिवक्ता थे राजकुमार गुर्जर जी, उनसे मैं जाकर के मिला। उसका समापन लेकिन अच्छा हुआ, दो सौ अट्ठावन पृष्ठों का आदेश हुआ। उसके बाद इन्होंने सर्वोच्च न्यायालय को पत्र लिखा, सर्वोच्च न्यायालय ने इलाहाबाद उच्च न्यायालय को पत्र भेजा। और मैं नहीं जानता इस समय कहाँ है, लेकिन मैं उनका नाम लेकर उल्लेख करूंगा कि श्री माननीय तरुण कुमार चटर्जी साहब को वह पत्र मिला इलाहाबाद उच्च न्यायालय में। उन्होंने बिना कोई परिचय प्रोटोकॉल लिए मेरठ गए। माननीय चटर्जी न्यायाधीश उच्च न्यायालय इलाहाबाद, और उन्होंने देखा घूम घूम करके तीन घंटे कि कैसे पेशकार पैसा ले रहा है, डीजे क्या कर रहे हैं, एडीजे क्या कर रहे हैं, आदि आदि। वहाँ साठ न्यायालय हैं लगभग। उसके बाद वो सर्किट हाउस गए और वहाँ से संदेश भेजा। फिर लोगों को पता चला कि ये तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं। फिर डीजे साहब सब लोग पूरी टीम दौड़ पड़ी। उन्होंने डीजे को बोला गेट आउट, बाहर तुम नहीं आओगे अंदर, ये मेरी भाषा नहीं है। ये वहाँ के वकील ने जिन्होंने देखा उनको गेट आउट कर दिया। उसके बाद पूरा इन्होंने बातचीत किया, पूरी चीज़ बताया, डीजे को बर्खास्त कर दिया इन्होंने और छः जजों को सस्पेंड किया। इतना तो अच्छा हो गया क्योंकि एक अच्छे न्यायाधीश थे उस समय, लेकिन इससे एक आशा बंधती है कि कभी कभी कहीं न कहीं सौ में एक आता है हमारे देश में, वो बीज हैं जिनसे आशा है। उसके पश्चात ये अपना धरना जारी रखे, लेकिन वह बदस्तूर चलता है। अभी मैं चौदह पंद्रह जून को वहाँ था, तेरह चौदह पंद्रह जून को, तो हम इसी तैयारी से गए थे कि हम जेल चलेंगे उनके साथ में। इसके पूर्व एक बार इनको एक सप्ताह के लिए दोबारा भी जेल भेजा गया था। इन्होंने कहा मैं जमानत नहीं लूँगा, लेकिन संयोग ऐसा कि हम लोग जब धरने पे बैठे तो माननीय न्यायाधीश महोदय अवकाश पर चले गए थे। जून का माह था, अवकाश पर रहते हैं, पूरी बैठते नहीं हैं सभी, कुछ अवकाश पर रहते हैं, कुछ रहते हैं। तो हम लोगों का सौभाग्य था कि यहाँ मुझे पहुँचना था, नहीं तो शायद हम मेरठ के किसी जेल में होते, इस संकल्प के साथ वहाँ गए थे। अब उन्होंने हमको कहा कि आप एक बार एक सप्ताह या एक दो महीने का समय लेकर के आए जेल में चलने के लिए। मैंने विचार किया कि पिताजी आप अट्ठावन दिन जेल में रहे, फिर दोबारा सात दिन जेल में रहे, फिर जेल में हम लोग रहेंगे, उससे होगा क्या? ये तो फिर वैसा ही चल रहा है। तो हमको कुछ इसके आगे का सोचना होगा भाइयों। अब यदि Hindurashtra बनाना है, Hindurashtra का अर्थ क्या है? धर्म प्राण राष्ट्र। गोस्वामी तुलसीदास जी लिखते हैं, धर्म न दूसर सत्य समाना।
आगे भी लिखते हैं, शिवि दधीच हरिचंद नरेशा सहेव धर्म हित कोटि कलेशा। तो हम लोगों को 15 अगस्त 1947 को जो स्वाधीनता मिली थी वह अधूरी है, देश को मिली है लेकिन नागरिकों को नहीं प्राप्त है। हम देखते हैं कि भारत मौलिक अनुसंधान दर्शन विज्ञान में क्यों नहीं कर पा रहा है। उसका कारण हमको समझ में आता है कि चाहे वो बड़ा से बड़ा उद्योगपति हो, अरबपति खरबपति हो, बड़ा से बड़ा अधिकारियों में एक डी एक एडीएम साहब रो रहे थे जिनके पास हम लोगों का एक कार्य था, गए थे, वो आदेश नहीं कर रहे थे। इलाहाबाद की बात है, अब प्रयागराज। तो हमसे रोना रोए रहे थे कि हमने एक एडीए में भवन लिया है और हमने वहाँ बना लिया है, और एडीए ने हमारे पर दो लाख जुर्माना लगा दिया कि आपने तीस चालीस प्रतिशत खाली भूमि क्यों नहीं छोड़ा, पूरा क्यों बना लिया। तो उनका कथन था कि डाइन भी एक घर छोड़ देती है और ये हमको नहीं छोड़ रहे हैं। उनका असर ये था कि ये अधिकारी थे तो इनको वो वाला अधिकारी छोड़ दे, इन्होंने गलत किया है, लेकिन ये हम लोगों को नहीं छोड़ना चाहते थे, ये हम लोगों से आशा कर रहे थे कि हम उनको घूस दें। तो प्रश्न यह है कि अच्छे अच्छे लोग अपने कार्यालय में नेता या अधिकारी या पैसे के बल पर व्यापारी कहीं कभी किसी क्षण में मजबूत हो सकते हैं, लेकिन वह भी शोषण के शिकार होते हैं। संगमरमर के टाइल्स के अच्छे घरों में रह सकते हैं, लेकिन वहाँ से निकलेंगे, टूटी सड़कों पर चलेंगे तो उनकी भी गर्दन और कमर टूटेगी। तो ऐसा हमारे प्रोफेसर, जब जाता हूँ विश्वविद्यालय में देखता हूँ कई साथी मित्र हैं, मेरी शिक्षा जेएनयू से है, कुछ साथी कहते हैं कि जेएनयू में तो ऐसा है वैसा है, लेकिन पुनः कहूँ कि देश में हर जगह अच्छे लोग हैं, हर जगह प्रश्न चिन्ह उठाने वाले लोग हो सकते हैं। तो जेएनयू से अपने सिद्धांतों आदर्शों को जी करके हम लोग जब यहाँ आए हैं तो ये कहना चाहते हैं कि हमारी जो थाती है, हमारा जो ज्ञान है, हमारा जो विज्ञान है, उसे हमें अपनाना होगा और ऐसे खन्ना जी जैसे लोग जिस अवस्था में संघर्ष कर रहे हैं इसको स्वर देना होगा। इसी को और विस्तार देने के लिए, खन्ना जी को दिए हुए वचन को पूरा करने के लिए हम लोगों ने ये सोचा कि प्रयाग और काशी भारत का धर्म प्राण नगर है, शिक्षा का केंद्र है, वहाँ देश के लोग आते हैं। हम लोग वहाँ परम पूज्य लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी की पुण्यतिथि एक अगस्त से नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती तेईस जनवरी तक एक प्रयोग करेंगे, नए क्षेत्र में उतरेंगे, जनता का आग्रह करेंगे, आह्वान करेंगे और एक हज़ार से अधिक <clears throat> गाँव में, एक लाख से अधिक घरों, खेतों, खलिहानों, गाँवों, विद्यालयों, गौशालाओं, घाटों में एक मुट्ठी अन्न, एक मुट्ठी मिट्टी, जल, वहाँ का जो भी कुछ ज्ञान संकल्प है उसको संचित करके एक प्रयास करेंगे कि भारत में एक नया समय कैसे आए। पंद्रह अगस्त दो हज़ार सैंतालीस को कैसे यहाँ के नागरिकों को वास्तविक स्वाधीनता प्राप्त हो सके। जो स्वाभिमान निचोड़ दिया जाता है, अभी हमारे पास एक वीडियो और है, समय कम हो रहा है इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ, कि इलाहाबाद में ही न्यायालय में, हम लोग मेरठ न्यायालय में काम कर रहे थे, फिर इलाहाबाद के एसी जीएम के कार्यालय में एक महिला जाती है और बीस रुपए देती है पेशकार को और वो फेंक देता है, कहता है सौ रुपये दो। वो कहती है कि पचास रुपये दे दें, कहा चलो दौड़ते रहो। प्रश्न क्या है? न्यायालय के सामने हो रहा न्याय क्या है? न्याय, न्यायाधीश को हम भगवान कहते हैं, चिकित्सक को भगवान कहते हैं हम, और विधायक को भगवान कहते हैं। इन तीनों का दर्जा तो सबसे ऊपर है समाज में, संसार में, लौकिक रूप से। लेकिन वहां हो क्या रहा है, कर क्या रहे हैं, यह प्रश्न उठाने का साहस करना होगा। या कब कर पाएंगे? हमने जब मुख्यमंत्री जी को उत्तर प्रदेश में लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि यह जो कहते हैं भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस है, सोलह अक्टूबर को, ये थोथा नारा है, जहां कहें वहां मैं चलता हूं, कार्यालय में देखें हर जगह भ्रष्टाचार है, परिचित चेहरा चलेगा तो नहीं होगा। तो हमारे पीछे चार विजिलेंस टीमें लगाई गई, हमारे घर से लेकर के गांव तक हमारे प्रधान वगैरह परेशान हुए, करे ये क्या इन्होंने कर दिया, इनके विरुद्ध ऐसा क्या है। मैंने कहा प्रधान जी सब कुछ विस्तार से बता दीजिएगा, कोई डरने की बात नहीं है। मैंने भ्रष्टाचार के विरुद्ध एक शंखनाद किया है, युद्ध लड़ूंगा चाहे कोई भी आए। मुझे राम प्रिय है, मुझे सत्य प्रिय है, मुझे योग प्रिय है, और कोई व्यक्ति इन मार्गों पर है तो मेरा मस्तक उसके चरण में है, और कोई भी व्यक्ति अगर इस मार्ग पर नहीं है तो हमारा और उसका एक समर चलेगा। और हम लोग एक त्रैमासिक पत्र निकाल रहे हैं सत्य के समर में, तो हमारे लिए यह समर है। हमारे अपने भाइयों से इस्लाम और क्रिश्चियनिटी क्या लड़ेगी, हम लोग आपस में लड़ रहे हैं। हमारे भाई को हमारा भाई ही कार्यालयों में निचोड़ दे रहा है, उसका स्वाभिमान आत्मसम्मान नष्ट है। नहीं तो इस देश में कॉपी पेस्ट न करते। जो अमेरिका में शोध हो रहा है, जो पश्चिमी देशों में हो रहा है, भारत के विश्वविद्यालय कल कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, बहुत थोड़ी सी कोई मौलिक शोध है। हमारे देश में हम आशा करते हैं कि अगले बीस पच्चीस वर्षों में यह स्थिति आए ताकि हम मौलिक अनुसंधान कर सकें। हमारे पुरखे यह करते रहे हैं, हमने मार्ग दिखाया लोगों को, अब हमारा मार्ग हमारा सत्य ही दिखाएगा, हमारे सिद्धांत दिखाएंगे, उन मार्गों पर हम चलें, ऐसा हमारा अनुरोध है। और हम लोगों ने विभिन्न कार्यालयों में जो पीड़ित होते हैं उनका मार्गदर्शन करने का यत्न करते हैं, और कई बार हम लोगों को सफलता भी मिली है, कुछ समझाने से भी मान जाते हैं, कहीं हम लोग चाहते हैं कि उनको कानूनी दंड मिले। लेकिन अच्छी बात यह होगी, पहली और अंतिम बात, कि अध्यात्म का ये प्रसार हो, हमारे शिक्षा में योग और ध्यान का अगर प्रवेश हो तो मनुष्य का कायांतरण होगा। बिना योग विधि का उपयोग किए उपदेश दे करके और कानून के दंड से हम बहुत बड़ा कायांतरण भारत के लोगों का नहीं कर सकेंगे, ऐसी हमारी समझ है। इसलिए हमको हमारी शिक्षा में, हमारे कार्यालयों में ध्यान को, योग को, अभ्यास को किसी न किसी रूप में लाया जाना चाहिए। और हमारी सरकारें ध्यान दें कि योग हमारे जीवन का, हमारे कार्य का, हमारे साधन का, हमारे कार्यालय का पवित्रता और हृदय को विस्तार करने का, दिव्य भव्य बनाने का विषय बने, आधार बने। उससे बड़ी कोई चीज़ और उपकरण हमारे पास नहीं है। हम इन शब्दों के साथ आप सबके हृदय में बैठे परमेश्वर को प्रणाम करते हुए आशा करते हैं कि हम सभी जहाँ कहीं अवसर आएगा भाई से प्रेम करेंगे, जैसा कि यहाँ हमने प्रेम देखा है। इस सनातन संस्था के जो भी हजार साथी मित्र अनुयायी हैं, और भी कुछ संस्थाओं में ऐसा मिलता है जहाँ अध्यात्म है, स्वाध्याय परिवार का हो, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का हो, या यहाँ है, ऐसे कुछ शांति कुंज है, ऐसे ढेर सारे संस्थानों पर जाते हैं, आर्ट ऑफ लिविंग है, जहाँ भी अध्यात्म है वहीं भारत का प्राण तत्व और उसकी सुगंध दिखती है। जहाँ हमने अध्यात्म को नहीं पहचाना है वहाँ भारत खोखला है, केवल बुद्धि के स्तर पर वह नहीं मिलेगा। हमारी सरकारों के पूरा कार्यक्रम बनाना होगा कि हमारे बच्चे प्राणायाम को जाने, योग को जाने, ध्यान को जाने। और हमारा कार्यालय जो 10 बजे से 5 बजे होता है, आप इसको 9:30 से 5:30 कर दो। और वहाँ के जो दोपहर का समय जो नमाज पढ़ने साथी चले जाते हैं, ध्यान कराओ 15 मिनट, 2 बार कराओ, नाद ध्यान कराओ, विपश्यना ध्यान कराओ, कोई ध्यान कराओ, लेकिन कराओ। भारत की शक्ति वहीं से आएगी। इससे बड़ी कोई शक्ति किसी भी कानून से, किसी भी उपाय से, किसी भी भौतिक उपकरण से नहीं आएगी। मैं ऐसा बल दे करके कहना चाहता हूँ, अभ्यास करना चाहता हूँ, प्रयोग के बल पर कहना चाहता हूँ, और उन्हीं से प्राण रक्षा के अपने अनुभव से भी कहना चाहता हूँ। पुनः पुनः मैं आप सभी के हृदय में बैठे परमेश्वर को प्रणाम करता हूँ। मैं भाई प्रशांत वैती जी को, मैं भाई विश्वनाथ कुलकर्णी जी को, मैं भाई राजहंस जी को और सभी साथियों को जिन्होंने मुझे ये अवसर दिया है, गुरुजी पिंगले जी को जो गोरखपुर आए हमारे आवास पर, और ऐसे सभी महानुभावों का मैं कितनों का नाम लूँ, सब प्रणम्य हैं। मैं सबको प्रणाम करता हूँ और ये विश्वास करते हैं कि यदि हमने अध्यात्म को जगा लिया अपने हृदय में तो राष्ट्र निर्माण को कोई रोक नहीं सकता। भारत जगत गुरु होगा तो इसी बल पर होगा। सभी व्यवस्थाएं, अनुशासन और सुव्यवस्था का जो रूप यहाँ देखता है छोटे स्थान पर, पूरे भारत के हर नगर और कार्यालय और घर और गांव और खेत में दिखेगा। पुनः पुनः प्रणाम, धन्यवाद। सत्यमेव जयते।